आइए आपको सीधे लिए चलते हैं। Asaduddin Owaisi AIMIM के अध्यक्ष इस वक्त सीधे हैदराबाद से हमारे साथ लाइव आज तक पर जुड़ रहे हैं। Owaisi साहब, देश के गृह मंत्री Amit Shah ने आज ललकारा है आपके हैदराबाद में पहुंचकर, कह रहे हैं अगला मेयर BJP का ही होगा हैदराबाद शहर में।
चार तारीख को मैडम आप बुला लीजिए हमको, हम आ जाएंगे, उसमें कोई जल्दी नहीं है। हम, हम तो यही कहेंगे कि बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े होते हैं तो वो ख्वाब देख सकते हैं, मगर रियलिटी कुछ और है। और चार तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, मेयर भी किसका बनेगा देश जान लेगा और हैदराबाद की आवाम अपना फैसला सुनाएगी ज़रूर। हमको नहीं लगता कि BJP इस जो इस तरह की बातें कर रही हैं इसमें कोई दम है। ये है कि ज़रूर अब देश के गृह मंत्री हैं, यूपी के मुख्यमंत्री हैं, कोई मिनिस्टर आता है तो जाहिर है मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि भाई उनको कवरेज दे दे, मगर ज़मीन पे जो हालात हैं हम देख रहे हैं ये ज़्यादा ही खुशफहमी का शिकार हैं।
आप चाहें तो सर बिहार में चुनाव लड़ें, आप चाहें पश्चिम बंगाल में लड़ें, और ये, ये लोकतंत्र का हिस्सा है, लेकिन अगर गृह मंत्री और यूपी के मुख्यमंत्री आ जाए तो इसमें क्या दिक्कत है? वो भी चाहते हैं कि Owaisi को ललकारें उसी हैदराबाद में जिसकी शह पर आप अलग-अलग राज्यों में पैर पसार रहे हैं।
मैडम आपको मैं गुजारिश करूंगा कि सवाल दोबारा पूछिए, आपके पूरा सवाल कट गया, समझ सुने ही नहीं, सुनाई नहीं दिया, दोबारा पूछिए प्लीज।
मेरा सवाल आपसे यह था सर कि आप चुनाव लड़ रहे हैं उत्तर प्रदेश में, बिहार में पांच सीटें आपने जीत ली है, पश्चिम बंगाल की तैयारी कर रहे हैं, आप जैसे पूरे देश में लड़ सकते हैं, वो भी तो हैदराबाद किसी की बपौती थोड़ी है। वो कह रहे हैं कि हैदराबाद में आएंगे, अच्छा है ना, Owaisi को वहां पर ललकार रहे हैं जो आपका गढ़ है, किसमें कितनी ताकत है पता चल जाएगा। Owaisi जी।
नहीं नहीं, मैं, मैं देखिए, मैं कभी किसी से, मैं किसी का मुखालिफत, मुखालिफत नहीं किया कि कोई लड़े ना लड़े। मैं तो चाहता हूं कि सब लोग लड़े, ये तो डेमोक्रेसी है। मैं कैसा आ, आ, बोलूंगा किसी को ना लड़े? बिल्कुल हर, हर डेमोक्रेसी में हर एक को इलेक्शन लड़ने का राइट है, मगर जब इलेक्शन आप लड़ रहे हैं तो आप ये तो नहीं कह सकते ना कि हैदराबाद में जो पुराना शहर का इलाका है वहां पर सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे, वहां पर रोहिंग्या है, वहां पर पाकिस्तानी है। नरेंद्र मोदी की सरकार देश की पहली सरकार है जो भारत के किसी एक इलाके में बसने वाले लोगों को पाकिस्तानी, रोहिंग्या और अफगानी कह रही है। तो ये तो पूरे उस पुराने शहर की आवाम की तौहीन है कि आप देश आप चला रहे हैं और आपको पता नहीं है कि कितने पाकिस्तानी हैं, कितने अफगानी हैं, कितने रोहिंग्या, और आप सबको बदनाम कर रहे हैं। भाई देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री हैं, आपका एमओएस होम सिकंदराबाद का एमपी है, अगर है तो आप बता दीजिए, नंबर दे दीजिए, आप वो भी नहीं देते, मगर बदनाम कर रहे हैं, तौहीन कर रहे हैं।
क्या ये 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 डेमोक्रेसी में कि आप एक इलाके को कह रहे हैं कि पूरा पाकिस्तानी है, वहां पर हिंदू भी रहते, मुसलमान रहते, दलित रहते, बंगाली रहते, सिख भाई रहते, अमन से रह रहे हैं। पिछले साढ़े चार, साढ़े छह साल से कर्फ्यू छोड़िए, कोई टेंशन नहीं हुआ, और एक म्युनिसिपल इलेक्शन के लिए आप पूरे इलाके को बदनाम कर रहे हैं। इसका जवाब BJP को मिल जाएगा पहली दिसंबर के दिन।
आप भी तो जमकर ललकारते हैं ना सर। आपने कहा कि आपकी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी, लेकिन हैदराबाद का आप नाम नहीं बदल पाएंगे।
देखिए मैडम, एक उत्तर प्रदेश का रैंक क्या है, एज अ स्टेट रैंक कितना है, और Telangana स्टेट का रैंक टॉप फाइव में या थर्ड नंबर पे Telangana आता, आपका तो पच्चीस नंबर पे आता। आप अपनी स्टेट की फिक्र करिए ना। आप हैदराबाद को आकर कह रहे हैं, आप हमको बता रहे हैं, अरे भाई आपने तो हाथरस में एक दलित परिवार के पीड़ित परि-, बच्ची के माँ-बाप को तक अंतिम संस्कार में आने की इजाजत नहीं दी। आप तो वहां ठाकुरों की सरकार चला रहे हैं और आप आकर हैदराबाद का नाम तब्दील कर देंगे इनको। अब भाई BJP, देखिए मैडम, BJP को हम चैलेंज किए हैं इलेक्शन में, हमको एक प्रोजेक्ट बता दीजिए जो आपने पैसा देकर हैदराबाद में flyover, water line, water reservoir, sewerage line, आप बताइए ना भाई। सैलाब आया, सौ साल के बाद इतना बारिश हुआ, आपने कर्नाटका को पैसे दिए, यहां पर नहीं दिया आपने, क्यों नहीं दिया यहां पर? आप यहां पर आकर Asaduddin Owaisi जीना है, पुराना शहर रोहिंग्या पाकिस्तानी है, तीस हजार नाम रोहिंग्याओं के वोटर लिस्ट में, वोटर लिस्ट मैं बनाता हूं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बनाता है। तो ये सब आप गिलाजत और अनाप शनाप आप बक रहे हैं। हम तो डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं कि ये काम होना था, ये काम करना है, ये तमाम चीज आप अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए ये कर रहे हैं।
रिलीजियस,
ललकारिए जरूर, मगर ललकारने का तरीका ये नहीं है कि आप पुराने शहर की, Telangana की, हैदराबाद की जनता को उनकी तौहीन करेंगे।
हम्म, लेकिन धार्मिक पहचान के इर्द गिर्द तो आप भी चुनाव, आपका एक कोट पढ़ती हूं जो आपने डाला है, हम जीएचएमसी इलेक्शंस में हम कामयाब होंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि शहर हमारा, लोग हमारे, हम आपके और आप भी हमारे। रिलीजियस आइडेंटिटी पर तो आप भी खेलते हैं ना सर, ये किसको नहीं पता है।
मैडम, अगर मैं कह रहा हूं कि शहर मेरा है, शहर आपका है, शहर हमारा है, और अगर अंजना ओम कश्यप भी हैदराबाद में रहती तो मैं उनको कहता कि ये भी आपका शहर है। हैदराबाद में एक मशहूर कहावत है मैडम कि जो गंडीपेट का पानी पिया वो हैदराबाद का हो गया, यानी जो पानी पिया हैदराबाद का हैदराबाद का हो जाता है। इसमें मजहब कहां से आ गया? मैं तो कह रहा हूं कि शहर हमारा है, शहर आपका है, शहर सबका है। ये इसके जर्रे जर्रे से हमारी पहचान है, इसके चबूतरों पर हमारी पहचान है, ये मैंने कहा। तो, तो हैदराबाद सबका है ना, हैदराबाद एक्सक्लूसिवली मेरा कहां हो गया? हैदराबाद उन सबका है ये तो।
यहां पर जो प्लूरलिज्म डाइवर्सिटी है शायद ही किसी भारत के किसी शहर में होगी।
उन्होंने टोन सेट कर दिया है। भाग जी
यहां पर आपको राजस्थानी मिल जाएगा, बंगाली मिल, जी जी पूछिए मैडम, पूछिए।
भाग्यलक्ष्मी मंदिर से आज गृह मंत्री ने शुरुआत की है, भाग्यलक्ष्मी मंदिर से उन्होंने शुरुआत की है और फिर रोड शो किया है। टोन सेट कर दिया है BJP ने।
हाँ नहीं वो तो अरे वो जा सकते ना मंदिर को, को मैं, मैं क्या रोक रहा हूं किसी को मंदिर ना जाए, बराबर जाए मंदिर। यही तो हैदराबाद की खूबसूरती है कि मंदिर में घंटे भी बजेंगे, मस्जिद से अज़ाएं भी आएंगी, गिरजा सिख के गुरुद्वारों से गुरबानी की आवाज आएगी, ईसाइयों के गिरजा घर से आवाज आएगी।
हम्म
यही तो हैदराबाद की खूबसूरती है। कौन किसको एतराज है, कौन एतराज कर रहा है किसी के मंदिर जाने पर या मस्जिद जाने पर? जाइए बराबर, कौन रोक रहा है आपको? जाइए ना, को बराबर जाना चाहिए, क्यों नहीं जाएंगे आप?
उन्होंने ये भी कहा है कि नवाब और निजाम कल्चर को खत्म करेंगे। सीधा निशाना आप पर था, आपके परिवार पर।
मैडम मैं कौन सा नवाब हूं, मैं कौन सा निजाम हूं? ना तो मेरा दूर दूर तक निजाम की फैमिली से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आप तारीख में चले जाएंगे तो मेरे पूर्वजों ने निजाम से मुलाकात इसलिए नहीं की क्योंकि निजाम को मिलने के लिए एक सोने की अशरफी नजराना देना पड़ता था। तो मेरे बुजुर्गों ने कहा कि हम हरगिज नहीं देंगे, मुलाकात ही नहीं की, हमारा ताल्लुक ही नहीं है उनसे। हाँ, हैदराबाद का एक मखसूस कल्चर है, एक तहजीब है, शाइस्तगी है, जबान में मिठास है। तेलुगु जो बोली जाती है वो दूसरी तेलुगु से मुख्तलिफ है, उर्दू जो बोली जाती है वो मुख्तलिफ है। अगर आप इस कल्चर के मुखालिफ हैं तो आपने तो हैदराबाद को समझा ही नहीं, आपने हैदराबाद को समझा ही नहीं। अगर हैदराबाद को समझते तो आप यहाँ की तहजीब तमद्दुन के कायल होते, यहाँ की जबान की शीरनी को, उसकी मिठास को समझते, चाहे वो तेलुगु हो या उर्दू हो। आप कुछ जानते नहीं है, आप पैराशूट से उतरे और शुरू हो गए अपनी वो पुराना कैसेट चला दिए यहाँ पर।
लेकिन आप भी Owaisi साहब चाहते हैं हमेशा कि एक अच्छी जंग तभी बनती है जब दुश्मन भी ताकतवर हो। इस बार आपको विरोधी जबरदस्त मिला है, जिसमें एक के बाद एक पूरी कार्पेट बॉम्बिंग BJP कर रही है। इस बात को तो आप भी मानेंगे।
मैडम देखिए, आपको मैं हमारी पार्टी की ताल्लुक से बता रहा हूं कि 1986 में एन टी रामाराव अपने पीक पर थे, तो मेरे हैदराबाद पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में एन टी रामाराव की पार्टी में एक सिवा रेड्डी नाम का बम्बुलू सिवा रेड्डी बोलते, बॉम्ब सिवा रेड्डी, वो बॉम्ब फेंका था। 2002 में चंद्रबाबू नायडू द चीफ मिनिस्टर मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी के गली गली में फिरे। आज BJP फिर रही है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप देख लेंगे 4 तारीख को इंशाअल्लाह ताला। अरे आइए ना, डेमोक्रेसी में कौन रोक रहा है? मगर आप लोग जो अनाप शनाप बक रहे हैं, कारपेट बॉम्बिंग, आप सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे। आप बताइए मैडम, किसी देश के एक इलाके पे कोई सर्जिकल स्ट्राइक करता है, ये जबान इस्तेमाल करेंगे आप?
आप बोलेंगे पाकिस्तानी है यहां पर। अरे भाई, यहां पर अमन से हिंदू भाई, मुसलमान, हमारे दलित, बंगाली, मारवाड़ी कम्युनिटी के लोग आराम से रह रहे हैं। आप बोल रहे हैं कि यहाँ रोहिंग्या है, पाकिस्तानी है, ये जबान। अच्छा, फिर अगर आप हैं तो होम मिनिस्टर क्या कर रहे हैं? होम मिनिस्टर सो रहे थे इतने साल से, आप क्यों नहीं पकड़ा उसको आपने? हम तो बोल रहे सर पकड़िए उनको, अगर कोई इलीगल है यहां पर पकड़िए, कौन रोक रहे? हम रोक रहे हैं क्या उनको? आपको जंजीरों से बांध के बैठे आप नहीं कर सकते, ये तो गलत बात है ना। आप तो इलेक्शन की कैंपेनिंग के नाम पे आप तो पूरे इलाके के लोगों को, पूरी शहर को बदनाम कर रहे हैं, तौहीन कर रहे हैं आप।
लेकिन ये भी तो सोचिए ना Owaisi साहब की इस देश की संसद में अगर हर बिल जिसको सरकार लाती है उसकी मुखालफत करने वाला शख्स कौन होता है? Asaduddin Owaisi. चाहे वो सीएए बिल हो, चाहे ट्रिपल तलाक हो, चाहे फार्मर्स बिल को भी, लेकिन जो खास तौर पर सीएए बिल था या फिर उसके बाद से उससे पहले ट्रिपल तलाक बिल था, हर चीज पर आप कहते हैं कि अब जब ये नया ऑर्डिनेंस राज्य सरकारें ला रही हैं, जिसको यूपी सरकार ले भी आई है लव जिहाद पर, हालांकि उसका नाम नहीं है, लंबा चौड़ा उत्तर प्रदेश धर्म परिवर्तन विदेश वो कानून है जो भी है, लेकिन इन सब के खिलाफ आप कहते हैं कि संविधान खतरे में है, ये सरकार हिंदू राष्ट्र बनाना चाहती है, ये सरकार जानबूझकर मुस्लिमों को टारगेट कर रही है। तो आप एक एक धार्मिक आइडेंटिटी की पॉलिटिक्स खेलते हैं ना जब जब आप करते हैं, इसीलिए BJP ने पूरी ताकत वहां झोंक दी है, क्योंकि अब ध्रुवीकरण उनके लिए आसान हो जाएगा आपके साथ।
मैडम, मैं आपको बता रहा हूं कि चार तारीख के नतीजे आ जाएंगे, घोड़ा मैदान सामने है। अब रहा सवाल कि मैं मुखालिफत करता हूं तो करना चाहिए ना मैडम, डेमोक्रेसी है, वरना तो नॉर्थ कोरिया हो जाएगा इंडिया, कि प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेगा बल्कि किम जोंग हो जाएगा, कि बस आ गया और और सब जने थाली मारो और था, उसको अंगूठा लगा दो। यही तो डेमोक्रेसी की खूबसूरती है कि मुखालिफत होना चाहिए, अपोजिशन होना चाहिए और होता रहेगा। अरे भाई, मैं तो कोई BJP का तो नहीं हूं कि मोदी जो बोले और आंख और जबान का गूंगा हो जाऊं, आंख का अंधा हो जाऊं। मुझे अल्लाह ने दिमाग दिया है, सोचने की समझने की तमीज दी है, तो मैं मुखालिफत करूंगा और ये डेमोक्रेसी के लिए बहुत जरूरी है। जो आज पंजाब के किसान आकर दिल्ली में धरना दे रहे हैं, हम उनको सलाम करते हैं, वो डेमोक्रेटिक राइट है उनका। वरना अगर सब लोग थाली बजाने वाले हो जाएंगे, कव्वाली करेंगे, तो वो जमहूरियत नहीं हो जाएगी। इसको कव्वाली डेमोक्रेसी कहना पड़ेगा हमको। तो डेमोक्रेसी के सर्वाइवल के लिए अपोजिशन जरूरी है और सरकार का अपोजिशन करना जरूरी है, क्योंकि अगर वो गलत काम करेंगे तो हमको बताना पड़ेगा, आईना दिखाना पड़ेगा कि संविधान के खिलाफ है। अब जैसा एग्रीकल्चर लॉज है, वो स्टेट का सब्जेक्ट है, आपने गलत उसको लेजिस्लेट कर दिया, कैसे उसको मानेंगे कोई भी?
हम्म। आपकी नजर से जरा ये मैं समझना चाहती हूं, ये BJP का जो जबरदस्त अचानक से इंटरेस्ट, ये दिलचस्पी जागी है हैदराबाद के म्यूनिसिपल चुनाव में, ये क्यों लगता है आपको, ऐसा क्यों है? Owaisi की वजह से?
नहीं नहीं, उनका आप देखिए, उनका राइट है। फार्मर्स के मसले पे कुछ नहीं करना चाह रहे, कोविड के मसले पे कुछ नहीं करना चाह रहे, तो देश की तवज्जो हटाने के लिए पूरे यूनियन मिनिस्टर्स को यहां पर भिजा देते हैं और यहीं पर वो अपना प्रोग्राम चलाते हैं। तो लड़ने से कोई हमको कोई उसके वो नहीं है, लड़िए जरूर। वहां जरूर मैंने ये कहा कि इतने मंत्री आए दिल्ली से कि शायद अगर डोनाल्ड ट्रंप को भी बुला लेते तो ठीक होता। अरे कोई बचा ही नहीं। उसके बाद भी अगर जो नतीजा निकलेगा तो यानी पहाड़ खोद के चूहा भी नहीं निकाल पाएंगे इंशाल्लाह ये लोग।
हम्म। पुराने हैदराबाद पर जरा जरा आते हैं, क्योंकि वहां पर आपने बताया कैसे उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक की बात की है, आपको जिन्ना भी कहा जा रहा है। एक छवि आपकी ऐसी बनाई जाए जिससे फिर ध्रुवीकरण की राजनीति BJP के लिए आसान हो जाए। क्या उस बड़े चेस बोर्ड पर एक मोहरे की तरह आपकी छवि को इस्तेमाल करती है BJP?
मैडम, मेरा प्रॉब्लम यह है कि मेरे, मेरे इतने चाहने वाले हो गए हैं कि मैं, मैं तो एक लैला बना हुआ हूं और मेरे पूरे चाहने वाले मेरे मजनू बने हुए हैं। कांग्रेस मुझसे मोहब्बत करने लगी है, BJP करने लगी है, TRS करने लगी है। अरे इतने मेरे दीवाने हो चुके हैं कि सब मुझे घेर लिए हैं और हर कोई चाहता है कि मेरे कंधे पे रखकर बंदूक चलाए। ये तो अजीब मामला है। हम ये कह रहे हैं कि भाई हैदराबाद के डेवलपमेंट की बात करिए, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करिए, पोल्यूशन की बात करिए, ट्रैफिक के कंजेशन को कैसे सॉल्व करें उसकी बात करिए, जो हालिया दिनों में सैलाब आया वो दोबारा ना आए उस पर बात करिए। मगर पूरे के पूरे Asaduddin Owaisi की मोहब्बत में इतना दीवाने हो चुके हैं कि मुझे लैला बनाए और तमाम के तमाम मेरे मजनू बने हुए, तो मैं क्या कर सकता हूं इसके बारे में?
चलिए एक और विषय है जो फेवरेट है उनका, वो भी आज बोला है, द-, वो 10-20 सेकंड में आपको सुनाती हूं, फिर इस पर जवाब लूंगी आपसे Owaisi साहब। Amit Shah ने आज रोहिंग्या मुसलमानों का मुद्दा भी हैदराबाद में उठाया, ये सुनिएगा फिर इसको, इस पर सवाल होगा।
भाई मैं जब कार्रवाई करता हूं तब तो हाय तौबा करते हैं पार्लियामेंट में, देखा नहीं है आपने कितनी बड़ी आवाज में रोते हैं। और ये एक बार लिख कर मुझे दे दे, बांग्लादेशी और रोहिंग्या को निकालना है, बाद में मैं करता हूं, जरा लिख कर देने के लिए बोल दीजिए उनको। सिर्फ चुनाव में बात करने से नहीं होता है, जब निकालने के लिए पार्लियामेंट में बहस होती है कौन इनका पक्ष लेता है, देश की जनता जानती है, सबने लाइव टेलीविजन पर देखा है।
आज Amit Shah ने जो कहा है, मैं सीधे देखिए सीधा वो आपको बताना चाहती हूँ। Amit Shah ने कहा है Owaisi लिख कर दे, हम रोहिंग्या बांग्लादेशी हटा देंगे। जब हम एक्शन लेते हैं तो संसद में Owaisi के आँसू निकलने लगते हैं।
Amit Shah इस देश के पहले होम मिनिस्टर हैं जो एक एमपी से कह रहे हैं कि मुझे लिख कर दो कि हैदराबाद में इलीगल पाकिस्तानी रोहिंग्या है, तभी मैं कोई एक्शन लूँगा। आपको Amit Shah को मेरी परमिशन की जरूरत है क्या मैडम? देश का गृह मंत्री मैं हूँ क्या? अरे क्या मजाक कर रहे Amit Shah, यानी एमपी लिख कर दे आपको, ये आपका काम है ना, गृह मंत्री तो आप इन्हें एमपी लिख कर दे।
वो कह रहे हैं कि जब वो एक्शन लेते हैं तो आप रोने लगते हैं, संसद में आँसू रोने लगते हैं।
मैडम, मैडम, मैडम सुनिए, ये तो वही Amit Shah की जबान है कि 40 लाख दीमक हैं आसाम में। कहाँ निकले 40 लाख मैडम? ये पहला होम मिनिस्टर है जो एमपी से कह रहा मुझे लिख कर दो बेटा, गलती, गलती हो रही है तो लिख कर दे दीजिए। आप क्या कर रहे हैं जनाब? आप तो देश के होम मिनिस्टर हैं ना, आपको नहीं मालूम? अगर आ, आपकी पार्टी ने कहा था कि यहाँ पर अफगानी है, रोहिंग्या है, पाकिस्तानी है, 30,000 वोटर लिस्ट में नाम रोहिंग्या के हैं, ये आपके स्टेट प्रेसिडेंट ने ये बकवास की है, मैंने तो नहीं कहा, मगर Amit Shah कह रहे मुझे लिख कर दो। अरे लिख कर देने का क्या है, आप देखिए ना, ये आपका काम है, आपको कब से मेरी इजाजत लेना पड़ा? ये तो अजीब बात कर रहे हैं, यानी ये तो ऐसा हो गया कि नाच ना जाने तो आँगन टेढ़ा।
वहाँ से रोहिंग्या मुसलमानों को अगर हटाया जाए तो आपको कोई दिक्कत नहीं है ना Owaisi जी?
आपका काम, आप मुझसे परमिशन लेंगे।
वहाँ से रोहिंग्या, रोहिंग्या मुसलमानों को अगर वहाँ से हटाया जाए तो आपको कोई दिक्कत नहीं है ना, ये सुनना चाह रहे हैं वो।
मैडम, मैडम, मैडम
हाँ
देखिए मैडम, देश के गृह मंत्री वो हैं, देश का मिनिस्टर ऑफ स्टेट सिकंदराबाद के एमपी हैं। आपके पास अगर इंफॉर्मेशन है तो एक घंटे के अंदर आज तक पर अंजना ओम कश्यप को भिजा दीजिए कि इतने पाकिस्तानी हैं जो इलीगल स्टे कर रहे हैं, इतने रोहिंग्या हैं जिनको यूएनएचसीआर का कार्ड नहीं है, इतने अफगानी इलीगल स्टे कर रहे हैं। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ Amit Shah साहब से, प्लीज आपको दे दीजिए ना, अंजना ओम कश्यप को डाल दीजिए, अंजना ओम कश्यप ब्रेकिंग news बोल के चला देगी आज तक पर कि देखिए Amit Shah ने जो कहा था कर दिया। आपके पास कुछ है ही नहीं, आप सिर्फ हवाई फायरिंग करते डराने के लिए, लोगों में नफरत फैलाने के लिए। और ये अजीब होम मिनिस्टर है, Owaisi जी लिख कर दे। अरे आप क्यों हैं गृह मंत्री फिर? ये पहला होम मिनिस्टर जो कह रहा है कि आप मुझे लिख, आपकी तरफ से कहा गया, आपके पार्टी का प्रेसिडेंट या नाप शनाब बक रहा था हैदराबाद के माहौल को खराब करने के लिए, और Amit Shah ने अपने ही पार्टी प्रेसिडेंट को झूठा कह दिया ये बात कहकर।
आज लेकिन उन्होंने एक और बात कही है, वो तो हवाई फायरिंग नहीं थी, आपके इतिहास पर फायरिंग थी। नाम लिए बिना उन्होंने कहा कि हैदराबाद का पाकिस्तान में विलय का समर्थन करने वाले लोग कौन थे?
देखिए मैडम, जो हैदराबाद की तारीख का हिस्सा है वो हिस्सा मुझसे ताल्लुक नहीं रखता। मैंने बार बार कहा कि मेरी पार्टी जो कासिम रज़वी की पार्टी नहीं है, ये ये पार्टी अब्दुल वाहिद ओवैसी की पार्टी है। जो रजाकार थे वो पाकिस्तान भाग गए, जो वफादार हैं भारत के वो आज आपके सामने बैठकर आपके सवालों का जवाब दे रहे हैं, जिसको भारत के संविधान पर अटूट भरोसा था, है और रहेगा। और सुबह क़यामत तक हम यहां पर भारत में रहेंगे, आज़ादी के मुजाहिदीन के जानशीन बनकर रहेंगे। तारीख में अगर आप जाएंगे तो सावरकर ने भी अंग्रेजों से माफी का खत लिखा था और मेरे बुजुर्गों ने, जो अल्लामा फजल खैराबादी है, उन्होंने कहा कि हम फांसी की फंदे पर चले जाएंगे मगर अंग्रेजों से माफी नहीं चाहेंगे। ये तारीख का हिस्सा भी है।
हम्म हम्म। लेकिन अब तो हर मुद्दे पर यह सवाल पूछा जाएगा, आपको हमेशा लकीर की उस तरफ दिखाया जाएगा। देखिए ये नया वक्त है Owaisi साहब, और आप भी समझ रहे होंगे। एक तरफ राष्ट्रवाद है, हिंदुत्व है, भाग्यलक्ष्मी मंदिर से प्रचार है, चाहे वो लव जिहाद का कानून है जो राज्यों में आ रहा है, और दूसरी छोर पर आप खड़े हैं जहां से आप ये कह रहे हैं कि नस्लें तुम्हारी बर्बाद हो जाएंगी लेकिन हम हैदराबाद का नाम नहीं बदलने देंगे। ये वो दो धुरी है राजनीति की हिंदुस्तान में आज, जो दोनों एक दूसरे को, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं you feed into each other, आप एक दूसरे का एक एक जबरदस्त रिश्ता है, जिसकी वजह से कांग्रेस आपको कहती है वही पुरानी वाली बात, वो टीम वाली, टीम बी, टीम ए, ये सब है आप। लेकिन ये सच्चाई है कि हिंदुस्तान की राजनीति आज ऐसी जगह पर खड़ी है जिसमें एक छोर पर अगर वो है तो दूसरे छोर पर आप हैं, और आप दूसरे किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे को एम्पलीफाई करते हैं, बड़ा बनाते हैं।
मैडम, मैं आपसे फिर से अर्ज कर रहा हूं कि समंदर के दो किनारे कभी नहीं मिल सकते, ना मिलेंगे। अब मेरा हाल ऐसा है कि हैदराबादी लिंगों में कहते हैं कि मेरा हाल ऐसा हो गया कि गरीब की जोरू सबकी भाभी होती है, तो वो मेरा हाल करके रख दिए हैं। तो भाई इधर से कांग्रेस बोलती है, उधर से BJP बोलती है, बोला जाए भाई बहुत अच्छा है, आप मेरी और मेरी पार्टी को पॉपुलर कर रहे हैं, क्योंकि आपके पास दिखाने को कुछ नहीं है सिवाय Asaduddin Owaisi के। BJP अपना इलेक्शन मैनिफेस्टो जारी करती है, उसमें मेरा चेहरा लगाती है। लोगों ने देखकर कहा कि हाँ देखो अच्छा चेहरा है, देखने के काबिल है, कोई एतराज नहीं, करिए, हमको फर्क नहीं पड़ता। मगर देश में BJP का अपोजिशन होना चाहिए, इसलिए होना चाहिए कि BJP फैसिज्म को प्रमोट कर रही है, BJP हिंदुत्व आइडियोलॉजी पर अमल कर रही है, BJP मेजॉरिटी इन पॉलिटिक्स पर चल रही है।
हम्म।
और रहा सवाल कांग्रेस पार्टी का, तो मैडम अहमद भाई के इंतकाल के बाद अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, कांग्रेस का शीराजा बिखर जाएगा। जिस तरह सल्तनत मुगलिया में रशीद किदवई जर्नलिस्ट ने लिखा कि निजामुल मुल्क ने जैसा मुगलों का साथ छोड़ा, मुगलों की साख बिखर गई, वैसा ही कांग्रेस का हाल होने वाला है। अभी देखना आप।
हम्म। एक एक गुजारिश आपसे करूं सर, अगर आप बुरा ना माने तो, मैं जो आपने मुहावरा इस्तेमाल किया उसके खिलाफ हूं, गरीब गरीब की जोरू। कोई नहीं कहता कि जो गरीब है वो सबका पति बन जाएगा। ये मतलब महिलाओं को इस तरह की परिस्थिति में दिखाना, मैं इसके पर्सनली थोड़ा खिलाफ हूं, तो मुझे लगता है ऐसी मुहावरे से आप जैसे लोगों को कम से कम बचना चाहिए।
नहीं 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 देखिए देखिए नहीं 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 आ, आप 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 आपको पूरा इख्तियार है, आप मुझसे इख्तलाफ रखिए। मैं किसी की तौहीन में नहीं बोला हूं, वो एक कहावत है और आपको इख्तलाफ करने का पूरा इख्तियार है मैडम। मैं मैं आपकी इज्जत करता हूं, बिल्कुल इख्तलाफ करिए मुझसे आप, मैं आपका मैं बिल्कुल आपका एहतराम करता हूं, बिल्कुल करिए।
जी। हम्म। जी, इसीलिए मुझे लगा मैं बोलूं, लेकिन चलिए अब तो सर एक दिसंबर को वोटिंग होगी और फिर चार को काउंटिंग होगी, सब कुछ तय हो जाएगा। लेकिन हाई सस्पेंस, अगर कोई इलेक्शन पॉलिटिकल थ्रिलर है, मुझे तो लगता है बिहार से भी ज्यादा यहां पर घमासान हो गया है, वो है हैदराबाद शहर में। और चलते चलते एक बार जल्दी से आपको बस ये जो उनका जीत का दावा है उस पर एक आखिरी चुनौती आपकी तरफ से क्या होगी, क्योंकि आज प्रचार भी खत्म हो चुका है, जल्दी से।
नहीं, बिल्कुल हम भारतीय जनता पार्टी आज मुख्य विपक्ष की जगह ले चुकी है और अगले चुनाव में यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार निश्चित रूप से बनने वाली है और इसके लिए हमारा तो कार्यकर्ताओं का योगदान है, जनता का सपोर्ट है, मगर केसीआर का भी बहुत सपोर्ट है। जिस प्रकार से वो सरकार चला रहे हैं तो वो यहाँ की जनता भारतीय जनता पार्टी की ओर तेजी से बढ़े।
इस पर आपका जवाब जल्दी से, आखिरी सवाल आखिरी जवाब। मेयर इस बार BJP का बनेगा या Amit Shah का हुंकार है?
मैडम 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 जब चार तारीख को नतीजे आएंगे आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। BJP बहुत ज्यादा खुशफहमी का शिकार है। एक दुब्बाक का बाई इलेक्शन जीतकर जहां पर TRS ने और कॉन्फिडेंस से और हाइप किया, इसलिए इसी वजह से उनको शिकस्त हुई। मगर मैं नहीं, मुझे नहीं लगता कि BJP इतना खुशफहमी का शिकार हो रही है। अभी बहुत सा टाइम है और BJP को हाल हकीकत मालूम हो जाएगा।